गुण मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं नसीम अनसारी फिर से आ गया हूँ रिवर्स इलोजीजम के कोश्चिन लेकर और आप सबोंका स्वागत करता हूँ दोस्तों, रिवर्स सेलोजीजम का मैंने एक कोश्चिन लिखा है इससे पहले वाले मेरे reverse syllogism के first वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था किस तरह से theory मैंने बताया था कुछ एक जामपल भी मैंने लिये थे और मैंने बताया था कि next वीडियो मैं बहुत जल्द लेकर आऊंगा और reverse syllogism का जिसमें question मैं दूंगा और उसको speed से कैसे हम लोग बनाएंगे वो हम लोग solve करेंगे मिलकर हम लोग बनाएंगे तो दोस्तों देखें reverse syllogism का एक question लिखा हुआ है जिसमें conclusion दिये हुए है सबसे पहले उपर में conclusion दिया हुआ है दो conclusion है first conclusion no girl is princess और second conclusion है some princess are boy और उसके बाद statements दिये हुए है देखे statement number one में तीन statement है और statement number two जो है उसमें भी तीन statement दिये हुए है statement number three में भी तीन statement है और statement number four में भी तीन statement है और statement number five में भी तीन statement है तो आप लोग को बताना है कि statement number 1, 2, 3, 4, 5 इन में से कौन सा एक statement का pair है जिसके सभी statements को use हम लोग यदि करेंगे तो ये जो दोनो conclusion है ये दोनो conclusion correct हो जाएगा मतलब कौन से pair के तीनो statement को use करने पर ये दोनो conclusion logically follow हो जाएगे correct हो जाएगे उन तीनों के help से तो ये हम लोग एक-एक करके बताना है चलिए सबसे पहले serially ही check करते है ठीक है देखेगा और इससे पहले जिनको theory में कुछ भी problem हो तो मेरे reverse syllogism के part 1 जो है first video को आप अच्छे से देख लिजेगा पूरा देखेगा वीडियो को और आपको बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आ जाएगा मैं hope करता हूँ और उसके help से ये जो reverse syllogism का example मैंने अभी आप लोगों में दिखा रहा हूँ ये बहुत जल्द आप लोगों से बनेगा चलिए हम लोग जितने भी लोग हैं हम लोग सब मिलकर इस question को बनाते हैं देखे एक statement number one में देखे statement दिया हुआ है पहले first number को देख लेते हैं इसमें देखे दिया हुआ है some princess are girl, no girl is boy some boy are red तो कौन से तीनो statement का help लेंगे कि ये दोनो conclusion correct हो जाएगे तो मैंने बताया था कि अपने को हम लोग conclusion मानते हैं तो conclusion number one में देखे पहला conclusion no girl is princess तो girl की degree है hundred और princess की degree भी है hundred तो हम लोग अपने को अभी assume करेंगे कि ये girl अपने को assume करना है और हमारा target है कि मुझे princess तक पहुंचना है ठीक है? girl से start करेंगे और princess के पास पहुंचना है with the help of some steps जो मैंने बताया था link सबसे पहले link form करना है और उसके बाद फिर corner में जाने के बाद फिर jump to same element फिर corner में जाने के बाद degree matching ये तीन चीज मैंने बताया था मैंने तीन चीज क्या है link formation और jump to same element jumping और third है और उसके बाद है degree matching और corner में चलते रहना है और बार बार jump करेंगे जब तक हम पहुंचने जाएंगे तो चले देखते हैं सबसे पहले girl तो girl के degree है 100 girl के degree है 100 और princess के degree भी है 100 मुझे girl से start करना है princess तक पहुंचना है तो मैं हूँ यह जो conclusion वाला girl है वो मैं खुद को assume करूँगा statement वाला girl हम लोग नहीं है तो देखे girl के degree 100 है तो मैं सबसे पहले देखूँगा कि girl कहाँ पर है statement में तो देखे girl देखे यहाँ पर भी है और girl यहाँ भी है तो मैं 100 हूँ और यह तो मेरे से कम है जिरो है यह 100 है तो उसके साथ हम लोग link form करेंगे link formation करेंगे फिर वहाँ से corner चले जाएंगे boy और boy से boy jump करेंगे देखे jump to same element फिर यहाँ से red चले जाएंगे और हमारा target है कि मुझे princess तक जाना है तो red से red फिर jump करेंगे तो red से red फिर और कहीं नहीं है इसलिए यह वाला wrong हो जाएगा तो first जो मेरा pair दिया हुआ है यह wrong हो जाएगा यह wrong है second देखेगा फिर वही मुझे सबसे पहले देख लेता हूँ कि girl किसमे है तो girl देखे यहाँ पर भी है और girl यहाँ भी है लेकिन मेरा जो यह जो girl है conclusion वाला girl वो 100 है और statement का यह girl 0 है और यह है 100 तो इसके पास जाएगे क्योंकि equal to me और more than me तो देखे 100 हो गया link formation हो गया वहाँ से corner चले जाएगे red और इसके पिर red से red jump करना है क्योंकि jump में same element होना चाहिए तो red से red कहीं पर नहीं है red तो इसलिए jump नहीं हो पाएगा तो second भी cut गया third देखेगा third में देखे girl सबसे पहले मुझे girl लेना है तो girl देखे कहाँ पर है तो girl है यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है तो कौन से girl को use करेंगे कि princess तक जल्दी पहुँच जाएगे तो देखे girl boy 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 princess तो सबसे पहले इस girl को देखते है तो girl hundred girl hundred हो जाएगा link formation हो जा रहा यहाँ से corner चले गाए boy और boy से boy jump करेंगे anywhere hundred jump हो जाएगा और यहाँ से princess चले जाएगे लेकिन मैंने आप लोगो theory बताये था जब मेरा conclusion जब मेरा conclusion negative हो तो जितने तरह की statement का help लेंगे उसमें से एक compulsory है कि negative होना चाहिए but more than one negative statement should not be used देखे यह दोनो negative statement है इसलिए दो negative statement का आप help नहीं ले सकते हैं तो और इक जो girl है उससे अब try करते है तो girl girl हो गया 100 hundred और यहां से red और red से red कहीं नहीं है इसलिए wrong हो जाएगा ठीक है fourth वाले को देखते हैं देखे fourth वाला देखिएगा fourth क्या है fourth सबसे पहले मुझे girl देखना है girl girl हो गया तो यहां भी girl है और girl तो कहीं नहीं है तो girl hundred hundred हो गया यहां से red चले गया red से red जंप करेंगे ठीक है red से red तो red से red जंप हो गया जंप हो जागा इनिवेर hundred और यहां से princess चले जाएगे मुझे princess जाना था degree matching हो गया देखे equal to me तो first conclusion correct हो गया अब second देखते है some princess are boy तो princess की degree है zero और boy की degree भी है zero तो सबसे पहले देखते हैं princess तो princess princess हो गया zero zero और यहां से कौने चले गया boy तो मुझे boy तक ही जाना था तो इसलिए यह मेरा correct हो गया positive है positive है तो fourth number is correct next देखते हैं यह देख लेते हैं कि पांचवा नमबर क्यों wrong हो रहा है यह हम लोग check कर लेते हैं तो देखें सबसे पहले girl देखना है तो girl कहां पर है तो girl इसमें दो जगा है लेकिन यह है zero degree वाला girl है और यह है hundred degree वाला girl क्योंकि मैं तो hundred हो तो girl girl हो गया link formation हो गया यहां से corner चले जाएंगे red और red से red जम करना था तो कहीं नहीं red है तो इसलिए यह wrong हो गया तो मेरा answer हो गया चार नमबर तो चार नमबर के जो तीन statement है मतलब उन तीनों को यह दि यूज करेंगे तो उन तीनों के help से यह दोनों conclusion correct हो जाएगा no girl is princess correct और some princess are boy correct ठीक है तो चले दोस्तों मैं hope करता हूँ कि आप लोग को यह बहुत ही पसंद आया होगा और मैं तो आप लोग के साथ discuss कर रहा था इसलिए हम लोग के इसमें time लगा थोड़ा यह आप जब खुद से concentrate होके solve कीजेगा तो इससे भी ज़्यादा speed साब solve कर सकते तो चलिए एक normal question मैं syllogism का दे रहा हूँ degree के help से उसे solve करते है देखेगा वो बहुत ही अच्छा question है देखे एक अच्छा example मैंने लिया है मैंने खुद से इस question को बनाया है क्या लिखा हुआ है syllogism best question of confirm case मतलब possibility वाला नहीं है confirm case का है degree method degree method के help से हम लोग इसको solve करेंगे और sum not time मतलब इसमे statement में भी देखे sum not वाला statement दिया हुआ है जब statement में ज़्यादा sum not वाला statement हो तो degree वाले method के help से आप कोशिच कीज़े solve करने का देखे ये normal question ही है statement उपर दिया हुआ है और conclusion नीचे लेकिन अभी latest में जो reverse syllogism में अभी पूछा जाता है उसमें conclusion उपर कर दिया जाता है और statement नीचे तो देखे ये एक normal question दिया हुआ है जिसमे statement उपर है और conclusion नीचे तो देखे 4 statement दिया हुआ है और तीन conclusion दिया हुआ है चलिए हम लोग statement में भी देखे sum not दिया हुआ है और conclusion में भी sum not है ऐसे question को हम लोग speed से कैसे बनाईगे देखेगा तो मैंने बताए था कि we are conclusion अपने को assume करना है कि my conclusion हूँ ठीक है अपने को assume करना है कि my हूँ conclusion तो conclusion नमर वान है sum rate are not mango तो rate की degree 0 हो जाएगी rate की degree 0 और mango की degree 100 क्योंकि not है sum not का मैंने बताए था कि sum not का होता है 0 100 subject 0 और predicate 100 तो अपने को मैं rate बालूंगा और मेरा target है कि मुझे mango तक कहुँच रहा है तो statement में देखे कि rate कहां पर है तो rate यहां है और rate यहां भी है दो statement में rate है तो कौन से rate के help से मैं जल्दी से mango के पास जा सकता हूँ उसको आप देख लिजे तो देखे rate तो यह इसको मैं चेक करते हैं last वाले को तो इसके degree 100 है तो मैं हूँ 0 और वो 100 है तो equal to me या more than me we are conclusion तो मैं 0 हूँ वो मेरे से जादा है तो link हो जाएगा link form वहाँ से corner चले जाएगे apple हम लोगो mango जाना था तो apple से apple jump करना है तो apple तो यहां है तो आप जा सकते हैं apple से apple jump करेंगे तो anywhere 100 किसी एक apple के पास 100 होना चाहिए तो है इसके पास है jump हो जाएगा वहाँ से mango चले जाएगे ठीक है मुझे mango तक कहुँचना था अब फिर degree matching कर लेंगे तो red red का link formation होता है और mango mango का होता है degree matching तो last में degree matching कीजे इस mango की degree है 0 लेकिन degree matching का rule है कि equal to me या more than me तो मैं हूँ 100 और वो statement वाला जो mango है वो less than me है तो मेरे से कम हो गया ठीक है तो इससे नहीं हो पाएगा तो ओरी जो red उससे try करते है तो red red हो गया 0 और यह 100 तो link formation हो जाएगा यहां से graph चले जाएगे और graph से graph जम करेंगे देखे graph से graph जम करेंगे लेकिन jumping का rule है कि anywhere must be 100 ठीक है दोनों graphs में से किसी भी graphs बस 100 degree होना चाहिए तो इसके पास भी 0 है some वाला है और some not वाले में subject में 0 और यह देखे all का predicate भी 0 होता है तो 00 में jump नहीं होगा इसलिए यह wrong हो जाएगा first wrong है second देखेगा second is some mango are not red some mango are not red तो subject is mango और predicate है red तो mango के degree है 0 और red के degree है 100 ठीक है तो सबसे पहले मैं आपने को mango मानूगा और finally मुझे red तक जाना है तो मैं हूँ mango मेरी degree है 0 उपर statement